हाँ, उतना रिस्पॉन्स यहाँ पर नहीं है लेकिन ठीक ठाक है, ठीक है, मतलब काफ़ी सही रिस्पॉन्स आप लोगों को यहाँ पर भी मिल जाएगी।
अर्बन या रेन मोड में स्विच करके चलाते हैं, मैक्सिमम पावर टॉर्क को घटा दिया जाएगा थोड़ा थोड़ा करके, ताकि
आप हो चाहे पिलियन बैठ रहे हो, फैमिली पर्सन के लिए तो बहुत सही है, ठीक है। इसमें से सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस निकालना चाहते हैं ब्रेकिंग के तो आपको यही इस्तेमाल करना पड़ेगा।
Hello friends and welcome back to Motor Redefined. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अरिंदम घोष और एक बार फिर मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हूं 2024 TVS Apache RTR 164V with ride mode special edition। और टाइटल थंबनेल से आप लोगों ने समझ लिया होगा, वीडियो के दौरान मैं आप लोगों के साथ इस बाइक की एक डिटेल राइड रिव्यू शेयर करूंगा। और सिर्फ राइड रिव्यू ही नहीं, मेरा जो ऑनेस्ट एक्सपीरियंस है, जो ऑनेस्ट ओपिनियन है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। साथ ही आप लोगों के साथ ये भी डिस्कस करूंगा कि यहाँ पर आप लोगों को फीचर स्पेसिफिकेशन, प्राइस, माइलेज क्या देखने को मिल सकती है, ताकि वीडियो के एंड तक एक क्लियर आइडिया आप लोगों के दिमाग में ये आ जानी चाहिए कि अगर आप इस बाइक को सेगमेंट की और बाइकों के साथ भी कंपेयर कर रहे हैं तो कितना सही होगा ये बाइक आप लोगों के लिए खरीदना। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले very special thanks to Rahul TVS Krishnanagar for providing me this bike, ताकि मैं आप लोगों तक ये रिव्यू पहुंचा सकूं। वेस्ट बंगाल के कृष्णनगर या आसपास के एरिया में अगर आप रहते हैं, कोई भी आप यहाँ पर TVS की प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, शोरूम को कॉन्टैक्ट बिल्कुल कर सकते हैं। डिटेल्स अभी आपको आपके स्क्रीन पर दिख गई होगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, वॉक अराउंड से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोग को यहाँ पर जो की है वो बता दूं, आप लोग को वेव की मिलती है। इनफैक्ट अगर आप लोग MT-15 पर भी जाते हैं जो कि 2,05-10 हज़ार रुपये में आती है, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है, इसे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है, वहाँ पर भी आपको इन्हें मिलती है। तो काफ़ी खास चीज़ आपको शुरुआत में की से ही देखने को मिल जाता है। अब अगर आप यहाँ पर वेरिएंट देख रहे हैं ना, तो आप लोगों को तीन वेरिएंट मिलेगा। एक स्टैंडर्ड मॉडल है जहाँ पर आप लोगों को इनफैक्ट ब्लूटूथ भी देखने को मिल जाएगा। Then अगर आप लोग इसकी सेकंड एडिशन पे आते हैं तो वो है इसकी स्पेशल एडिशन है। And then third and top model अगर आप लोग यहाँ पर देखते हैं तो ये स्पेशल एडिशन तो ये साथ में आप लोग को यहाँ पर जो डुअल चैनल ABS है ये भी आप लोग को यहाँ पर देखने में मिलता है। डुअल चैनल ABS ये वाली वेरिएंट की प्राइस 1,68,500 के आसपास मिलेगी। स्पेशल एडिशन में अगर आप लोग जाते हैं तो वहाँ पर 1,61,000 के आसपास मिलती है। एंड then अगर आप लोग इसकी स्टैंडर्ड एडिशन पे जाते हैं तो ये जो स्पेशल एडिशन है 1,61,000 के आसपास, इससे 4-5 हज़ार रुपये और भी आप लोग को वहाँ पर कम देखने में मिल जाता है। तो ये मैंने आप लोगों को जो वेरिएंट ऑफ प्राइस उसके बारे में बताया है। अब मैं आप लोग को बता दूँ कि ओवरऑल चीज़ें आप लोग को मिल क्या करिए, then हम लोग इसकी राइड पर चलेंगे। सबसे पहले अगर आप लोग यहाँ पर इसकी की ऑन करते हैं तो आप देख सकते हैं ये जो DRL है उसके साथ यहाँ पर ये जो हेडलैम्प है ना, इसको आप चाहे तो ऑन ऑफ कर सकते हैं। किस तरीके से ये आप देख सकते हैं। एक स्विच आप लोग को यहाँ पर मिल रहा है, अगर आप या फिर अगर आप चाहें तो सिर्फ आप यहाँ पर हेडलैम्प को जला सकते हैं। एक बार मैं आप लोग को यहाँ पर इग्निशन ऑन करके बता दूँ, ठीक है। High beam low beam pass light के लिए स्विच आप लोग को यहाँ से अलग से मिल जाएगा। ये हाई बीम हो गया एंड then pass light के लिए जो स्विच है ये आप लोग को अलग से मिल रहा है, ठीक है। और इसको भी बंद करते हैं। साथ ही अगर आप लोग देख रहे हैं तो यहाँ पर आप लोगों को ये मतलब non flexible type of bulb turn indicator जो है ये भी आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल देखने में मिल रहा है। और TVS की हर बाइक में आप लोगों को ये जो हल्का सा ट्राई कलर का टच है वो तो देखने में मिलता ही है। Then इसको यहाँ पर हम लोग करते हैं बंद। और नीचे जब आप आ रहे हैं तो TVS के लोगों के साथ साथ काफ़ी तगड़ी वाली फाइबर की मडगार्ड आप लोगों को मिलेगी। 90x90 section की tyre with 17 inches of alloy wheel आप लोगों को यहाँ पर मिलता है। Then जैसे मैंने आपको अभी बताया था सेफ्टी में अगर आप आप लोग देख रहे हैं सिंगल चैनल ABS तो पहले भी मिलता था, अभी आप लोग को यहाँ पर डुअल चैनल ABS मिल रहा है। साथ ही 270 mm की बड़ी से आप लोग को पेटल डिस्क मिल रही है, जो ब्रेकिंग के टाइम पे हीट डिसिपेशन करके बहुत सही बनाने की कोशिश की जाती है इस ब्रेकिंग को। साथ ही आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो नॉर्मल कैलिपर है वो आप लोग को मिल रहा है। अब हाँ, अगर आप लोग N160 से भी कंपेयर करते हैं, वहाँ पर भी कंपनी ने USD update दे दिया है बजाज ने। मेरे हिसाब से अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो ये 31 mm की जो टेलीस्कोपिक फोक है विद this fork protector, यहाँ पर अगर USD होती तो शायद ये अभी और बेहतर होती। बाकी चलते वक्त हम लोग बात करेंगे अबाउट it's कह सकते हैं कि हैंडलिंग, ठीक है। और अब आ जाइए यहाँ पर इंजन में बात करते हैं इसके बारे में। 159.7 cc SOHC 4 valve air oil cool fuel injected engine आप लोगों को यहाँ पर देखने में मिलेगा। इनफैक्ट जो ऑयल कूलिंग है कंपनी ने वहाँ से हटा दिया N160 में से, लेकिन यहाँ पर कंपनी ने ऑयल कूलिंग को बरकरार रखा है, तो ये एक बहुत बढ़िया बात है। साथ ही अगर आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर ये जो इंजन काउल है ये काफ़ी तगड़ी क्वालिटी के, लेकिन हाँ ये जो पैकेजिंग है ये थोड़ी सी और बेहतर हो सकती थी। साथ ही आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये जो क्रैश गार्ड है ये भी आप लोग को मिलता है, तो साइड वाइज अगर गाड़ी गिरती है स्क्रैचेस और डेंट की पॉसिबिलिटी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। और अगर मैं आप लोग को पावर फिगर्स के बारे में बताऊँ तो यहाँ पर आप लोगों को 17.55 PS की मैक्स पावर और 14.73 न्यूटन मीटर तक की मैक्स टॉर्क आप लोग को मिल जाएगी। लेकिन हाँ, ये मोड के हिसाब से डिफर करेगी। अगर आप लोग स्पोर्ट मोड में चलाएंगे तभी आप लोगों को मैक्सिमम पावर और जो टॉर्क है, मैक्सिमम परफॉर्मेंस है वो मिलेगी। लेकिन जैसे ही आप लोग अर्बन या रेन मोड में स्विच करके चलाते हैं, मैक्सिमम पावर टॉर्क को घटा दिया जाएगा थोड़ा थोड़ा करके, ताकि जो माइलेज है उसको यहाँ पर एनहांस किया जा सके। बाकी अगर मैं आप लोगों को बताऊँ, यहाँ पर ये जो फाइबर की क्वालिटी वगैरह आप देख रहे हैं ये आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। इनफैक्ट अगर आप लोग ये फुटरेस्ट और ब्रेक लीवर की क्वालिटी देख रहे हैं ये भी आपको काफ़ी तगड़ा ही देखने को मिलेगा। और कुछ ही दिनों पहले कंपनी ने यहाँ पर ये जो बुलपप एग्जॉस्ट है इसके भी अपडेट कंपनी ने दे दी थी। अब आवाज़ जो है ये आप लोग एक बार सुन लीजिए। तो ये आवाज़ दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पर सुन लिया है। बाकी मैं इतना कह सकता हूँ कि भाई 160 सीसी सेगमेंट पे ना काफ़ी आप लोगों को वो बेसर साउंड बिल्कुल निकाल कर देता है। इनफैक्ट अगर आप लोग पावर और टॉर्क फिगर देख रहे हैं ना, टॉर्क में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। अगर आप लोग NS 160 या फिर आप कह सकते हैं एक्सट्रीम 160 R 4V से कंपेयर कर रहे हैं या फिर आप N160 से कंपेयर कर रहे हैं, लेकिन पावर जो है ना भाई सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको मिलता है 17.55 PS तक की। और चलाते वक्त कितना समझ में आता है उसके बारे में तो हम लोग आगे यहाँ पर बात करने ही वाले हैं। एक बार दोबारा जो की है उसको मैं यहाँ पर ऑन करना चाहूँगा ताकि आप लोगों को जो रेयर पोर्शन उसके बारे में बता सकूँ। टेल लैम्प कुछ इस तरीके से मिलेगी, फ्रंट की तरह रेयर में भी आप लोगों को यहाँ पर जो नॉन फ्लेक्सिबल बल्ब टर्न इंडिकेटर्स है वो मिल रही है, नंबर प्लेट लगाने की जगह और रिफ्लेक्टर आपको यहाँ पर भी मिल रहा है और नंबर प्लेट को इल्यूमिनेट करने के लिए ऊपर एक लाइट भी आप लोगों को मिलेगा। और रियर में आप लोगों को जो टायर अगर है ये भी आप लोगों को मिलता है, बरसात के टाइम पे कीचड़ वगैरह से बहुत हद तक ये राहत देती है। एंड 130/70 सेक्शन की टायर आप लोगों को मिल रही है with 17 inches of alloy wheel. बाकी मैं कह दूं ये रेडियल टायर है तो आपकी जो आप कह सकते हैं रोड के साथ ग्रिप वो अच्छी बनेगी। ओवरऑल आपकी जो सेफ्टी है वो भी यहाँ पर एनहांस होती है। साथ ही अगर आप लोग देख रहे हैं डुअल चैनल ABS के साथ साथ जो कि ABS स्क्रीन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप लोगों को 240 mm तक की बड़ी सी डिस्क आप लोगों को अभी मिल रही है, जो कि अगेन पेटल डिस्क है। हाँ, पहले आप लोगों को 200 की मिलती थी, अभी यहाँ पर इसमें जो डिस्क साइज है उसको बढ़ा दिया गया है। और अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो यहाँ पर आप लोगों को शोवा के जो मोनोशॉक सस्पेंशन है ये भी आप लोगों को यहाँ पर मिलता है। इनफैक्ट अगर आप इसकी रेयर पोर्शन देख रहे हैं ना, तो चाहे आप N160 से भी कंपेयर क्यों ना कर रहे हो या फिर NS160, tyre आप लोगों को सेम मिलेगी, लेकिन वहाँ पर आप लोगों को रेडियल नहीं मिलते जो आप लोगों को यहाँ पर मिल रही है। और अगर आप लोग देख रहे हैं डिस्क साइज भी आप लोगों को कोई भी 160 cc segment की बाइक से यहाँ पर आपको बड़ी ही मिल रही है। बाकी यहाँ अगर आप लोग सस्पेंशन देखते हैं तो भाई कोई भी बाइक में आप लोगों को मोनोशॉक ही मिलता है। सीट हाइट आप लोग को 800 mm तक की मिल रही है और अगर आपकी हाइट अराउंड 5'2" तक की भी है, आराम से आप इसको मैनेज कर पाएंगे, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। इसके बारे में आगे चलते हुए बात करेंगे, लेकिन एक बात बता दूँ, बैटमैन वाली शेप की यहाँ पर ये जो ग्रैब हैंडल आपको मिल रहा है, अगर आप पिलन के हिसाब से बैठ रहे हैं, पकड़ के बैठने में कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। और अगर आप लोग टैंक देख रहे हैं, ये आप लोग को फाइबर की दिख रही है, लेकिन अंदर जो एक्चुअल टैंक है वो मेटल की और 12 लीटर की आपको मिलती है। माइलेज करीबन 40 से 45 के बीच में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर आप लोग इसको अर्बन या रेन मोड में स्विच करके चला रहे हैं तो। साथ ही आप लोग को यहाँ पर 180 mm तक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो मिलती है और ओवरऑल वेट अगर आप लोग देखते हैं 146 किलोग्राम की आपको यहाँ पर देखने में मिल जाती है। हैंडल बार आप लोग को यहाँ पर नॉर्मली मिलती है, क्लिप ऑन वगैरह नहीं है। इसके बारे में आगे चलते हुए बात करेंगे कि कितना सही आप लोग को ये हैंडलिंग निकाल कर देती है। लेकिन हाँ, पास लाइट का स्विच आप लोग को यहाँ पर मिल रहा है। साथ ही आप लोग को ये हाई बीम लो बीम, क्योंकि ये ब्लूटूथ एनेबल मीटर कंसोल है तो टॉगल करने के लिए जो आई का बटन है वो भी आप लोग देख पा रहे हैं। Turn signal, horn is pretty loud. Right side में अगर आप लोग आ रहे हैं तो इंजन किल स्विच मिल रहा है। मोड है, आप लोगों को मैंने पहले ही कहा है, तो उसको टॉगल करने के लिए मोड का बटन। Then यहाँ पर ये DRL के साथ हेडलैम्प को स्विच करने के लिए बटन मिल रहा है, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। नीचे है इंजन ऑन करने का स्विच, एग्जॉस्ट साउंड मैंने आप लोग को यहाँ पर ऑलरेडी सुना दिया है। Then अगर आप लोग यहाँ पर टैंक पे देख रहे हैं तो E20 की स्टिकरिंग आपको मिल रही है। स्ट्रेट मतलब ये बनता है कि भाई इस इंजन को अगर आप लोग फ्लेक्सिबल से भी रन कर रहे हैं तो आप आराम से रन कर सकते हैं। अब बात करते हैं मीटर कंसोल के बारे में। ऑफ करके अगर ऑन करी जाए तो पूरा एक बार ये स्वाइप भरेगी, gear up, checkered flag, then hi Apache लिखकर यहाँ पर आपको दिखेगी। Then यहाँ पर आप लोग को टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, then आप लोग को फ्यूल गेज सेंसर, टाइम। अगर आप लोग इसको चेंज करना चाहते हैं मोड को तो यहाँ पर ये देखिए मोड के बटन प्रेस कर दीजिए, स्पोर्ट मोड, ठीक है, ये आप चेंज कर सकते हैं अर्बन, रेन या स्पोर्ट मोड। स्पोर्ट मोड में maximum power, torque, maximum performance आपको दिखेगा। Then gear position sensor आपको दिख रही है। एंड then अगर आप मोड का बटन इस्तेमाल करते हैं, trip A, trip B, lap timer mode, high speed mode, 0 to 60 कितने सेकंड्स में अचीव हुई है वगैरह, और ओडोमीटर, ये सारी चीज़ें आप लोग को यहाँ पर दिख जाएगी। साथ ही आप लोगों को यहाँ पर ये स्मार्ट कनेक्ट ऐप का जो टेक्नोलॉजी, ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी, वो भी आप लोग को यहाँ पर मिल रहा है। तो अगर आप लोग इस ऐप को मोबाइल में डाउनलोड इंस्टॉल करके थ्रू ब्लूटूथ के सारे जोड़ रहे हैं इस कंसोल के साथ, तो turn button navigation, call SMS alert और भी कई सारी कनेक्टेड फीचर्स जो है वो आप लोग यहाँ पर बिल्कुल एक्सेस कर पाएंगे। और ये जो मिरर देख रहे हैं भाई, ये भी आपको काफ़ी बड़ी ही यहाँ पर देखने में मिलती है। लेकिन हाँ, चलते हुए इसके बारे में बात करेंगे कि रियर व्यू आप लोगों को कितना बढ़िया ये निकाल कर दे सकती है। तो दोस्तों बाइक के बारे में मोटा मोटा मैंने आपको बता दिया। चलिए अब राइड पे चलते हैं, then इसके बारे में बात करते हैं।
स्टार्ट करते हैं और उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं 5 स्पीड गियर बॉक्स है, 1 डाउन 4 अप। आप देख सकते हैं लेडीज फुटरेस्ट और साड़ी गार्ड आप लोग को मिल रहा है, ठीक है। Main stand, side stand, side stand engine cut off sensor और आप लोग को box section swing arm with open chain system आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। और अब वक्त ज़ाया ना करते हुए मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। देखिए, जब आप बैठ रहे हैं तो आप लोगों को एक रेयर फिटेड फुट पेग जो है वो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल मिल रहा है। लेकिन देखिए, मेरी हाइट अराउंड क्लोज टू 6 है, लेकिन अगर मैं अपना पैर नीचे रखूँ ना तो ये मुड़ रही है। मतलब अगर आप देखेंगे ना तो शॉर्ट हाइट भी है अगर आपकी, मतलब मान के चलिए शॉर्ट हाइट की बात नहीं है, 5.2 तक की भी अगर आपकी हाइट है आप इसको आराम से मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। प्रॉब्लम आपको वैसे नहीं होनी चाहिए। सीट अगर आप लोग देख रहे हैं ना, नॉर्मल सीट है, तो अगर आप फैमिली पर्सन है, अगर आप फैमिली ओरिएंटेड है तो ज़्यादा आप इस बाइक को चलाना पसंद करेंगे। साथ ही ना एक कंफर्टेबल नेचर भी है इस सीट की, मतलब जब आप बैठ रहे हैं तो वो कंफर्ट जो नेचर है वो आपको समझ में आ रही है और आपको ना बहुत ज़्यादा झुकने की भी ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट N160 में जब आप देखते हैं ना तो आपको हल्का सा झुकना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर आपको उतना झुकना नहीं हो रहा है। साथ ही आप देख सकते हैं ये adjustable clutch and gear lever जो है ये भी आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल मिल रहा है। और चलिए अब शुरू करते हैं। अगेन मैं कहूँगा सीट स्पेशियस है। अभी अर्बन मोड पे है, इसको यहाँ पर स्पोर्ट मोड में स्विच कर देते हैं। First gear, second gear, third gear. अब भाई लोग देखिए, मतलब एक बात तो है कि जब आप इस बाइक को चला रहे हैं ना तो भाई किंग ऑफ the segment इसको जो नाम मिला हुआ है, मतलब काम भी उतना ही तगड़ा आप लोगों को यहाँ पर दिखाते हैं। जब आप थ्रॉटल दे रहे हैं ना बाइक, आपको समझ में आ रहा है कि हाँ भाई मतलब एक सही चीज़ पे आप थ्रॉटल अपना यूज़ कर रहे हैं। मतलब लाजवाब इसकी जो परफॉर्मेंस है, इनिशियल जो मतलब पिकअप वगैरह वो आप लोगों को यहाँ पर मिलती है। और बाकी सीट कंफर्ट के बारे में तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। अब देखिए टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए सबसे पहले इसकी जो एक्सेलरेशन टेस्ट है वो करते हैं, then बात करते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट गियर पे मैंने रख दिया है 3 हॉर्न के साथ, मैंने स्पोर्ट मोड में ही रखा है। 0 to 60 आप लोगों ने देख ही लिया है। टाइम फॉर 0 to 100 इसने ये भी आराम से पार कर लिया है। अब देखिए मैं ना शायद अभी जो मैं कहने वाला हूँ आप लोगों को थोड़ा अटपटा सा लगे, लेकिन बात काफ़ी ट्रू और ऑनेस्ट है। जब आप इसको चला रहे हैं 0 to 60, 0 to 100, in fact अगर आप NS 160 या फिर N160 से भी कंपेयर करें ना, स्पेशली N160 में बात करूँगा क्योंकि वहाँ पर 2 वाल्व है, तो टाइमिंग में बहुत ज़्यादा गैप नहीं है 0 to 60, 0 to 100 में। लेकिन डेफिनेटली अगर आप लोग N160 में जाते हैं 127, 130 के ऊपर नहीं जाती है, लेकिन ये बाइक आप लोग को टॉप एंड जो है N160 से थोड़ी सी बेहतर निकाल कर बिल्कुल दे सकती है। अच्छा एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो हैंडल बार है ना ये भी आप लोगों को N160 से यहाँ पर थोड़ी चौड़ी महसूस होगी, तो ओवरऑल जो राइड की फील है यहाँ पर आपको डिफरेंस बिल्कुल बताती है। अब देखिए, अब अगर वाइब्रेशन के बारे में बात करी जाए, काफ़ी लोग कहते हैं कि भाई apache में वाइब्रेशन है। जी हाँ, मैं मानता हूँ वाइब्रेशन है, लेकिन वो 2V में आप लोगों को थोड़ा समझ में आएगा, लेकिन जब आप यहाँ पर 4V में आ रहे हैं ना, स्पेशली E20 model में, तो यहाँ पर भी भाई वाइब्रेशन बहुत कंट्रोल है। 90, 85, 90 तक भी ना बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आते, लेकिन उसके बाद आपको वाइब्रेशन समझ में आएगी। इनफैक्ट अगर आप देख रहे हैं कंफर्टेबल क्रूजिंग स्पीड आप लोग 100 तक भी आराम से मानकर चल सकते हैं। और वही अगर मैं बताऊँ स्टेबिलिटी में क्या कोई प्रॉब्लम है, मेरे हिसाब से आपको स्टेबिलिटी में भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखिए एक्सेलरेशन के बाद एक और चीज़ तो मतलब टेस्ट करना बनता है, वो है इसकी GTT technology. अब सेकेंड गियर पे मैंने डाल दिया है, क्लच और गियर दोनों ही मैंने क्लच और थ्रॉटल दोनों ही यहाँ पर रिलीज कर दिया। अब आप देखिए ये 8-9 की स्पीड ले रही है, 9, 10, 11, 12 ये स्पीड पर ये जा रही है, ठीक है। अब इनफैक्ट अगर आप लोग देख रहे हैं फिफ्थ गियर पर, ठीक है, फिफ्थ गियर पर मैंने शिफ्ट कर दिया टॉप गियर पर, एंड देखिए जब 24-25 की स्पीड पर ये जाएगी, ठीक है, ये देखिए 21-22 की स्पीड पर जा रही है और देखिए वो गट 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 जो आवाज़ है ना वो भी नहीं कर रही है। अब ये है कंफर्टेबली यूज़ करना इस टेक्नोलॉजी को, जो कि है GTD technology. अब काफ़ी बार होता है जब आप मतलब आप कह सकते हैं कि जब आप ट्रैफिक पर होते हैं, ठीक है, आपको बार बार क्लच थ्रॉटल गियर चेंज करना होता है, दो प्रॉब्लम आती है, माइलेज तो घटती है, साथ ही इंजन स्टॉलिंग का वो घट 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 जो आवाज़ आता है उसका भी प्रॉब्लम हो जाता है। तो दोनों से आप लोग को राहत देती है। इनफैक्ट मैं कहूँगा दोस्तों कि काफ़ी लोग ऐसा कहते हैं कि भाई बजाज में भी ये चीज़ है। देखिए बजाज क्लेम नहीं करती है और बजाज में ना इतनी कंफर्टेबली इस चीज़ को आप यूज़ नहीं कर पाते, स्पेशली अगर आप फिफ्थ गियर में चले जाते हैं, जितने कंफर्टेबली ये राइड करने आपको दे रहा है ना फिफ्थ गियर में क्लच थ्रॉटल छोड़ के, उतना आप कंफर्टेबली फिफ्थ गियर में, आप स्पेशली N160 की अगर बात करी जाए वहाँ पर आप इतने कंफर्टेबली नहीं कर पाते हैं। और दोस्तों अब यहाँ पर इसकी जो ब्रेकिंग है उसको भी टेस्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले फ्रंट को टेस्ट करेंगे 60 पे ले जाके एंड 63 पे फ्रंट ब्रेक, ये देखिए। अच्छा, यहाँ पे ना आपको एक और टेक्नोलॉजी मिलता है जो कि है RLP, rear wheel lift up protection. अभी मैंने 60 पे कस के ब्रेक पकड़ लिया था लेकिन रियर टायर उछली नहीं है, तो ये एक बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। RLP help करती है रियर टायर को उछलने से रोकने के लिए। और ये अगर आप लोग इसकी ये टर्न रेडियस देख रहे हैं तो देखिए ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत छोटी है, लेकिन ठीक ठाक है। अगर थोड़ी और छोटी होती तो मज़ा आता, लेकिन ठीक ठाक है, नॉर्मल यूज़ के लिए ठीक है। अगर आप सिटी में भी यू टर्न वगैरह लेना चाह रहे हैं मेरे हिसाब से प्रॉब्लम नहीं होगी। और अब इसकी जो रियर है उसको भी टेस्ट करेंगे सेम 60 पे ले जाके एंड 61 पे रियर ब्रेक अप्लाइड। अब देखिए फ्रंट में जब आप ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं ना तो उतना आप लोगों को वो जो ABS की इंट्रूशन है वो समझ में नहीं आ रही, लेकिन रियर जो व्हील है ना यहाँ पर ABS की जो इंट्रूशन है वो आप लोगों को डेफिनेटली समझ में आ रही है। तो ये एक बात है यहाँ पर। बाकी हाँ, रियर व्हील में जो ब्रेकिंग है वो आप लोगों को प्रोग्रेसिव भी मिलेगी, लेकिन फ्रंट जो ब्रेक मिल रहा है वो आपको काफ़ी तगड़ा मिल रहा है। लेकिन एक बात है, ये जो ब्रेक लीवर आप देख रहे हैं इसको ना आपको थोड़ा सा कस के पकड़ना पड़ेगा, तभी आप लोगों को बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा, चाहे आप फ्रंट देख रहे हो चाहे आप रियर देख रहे हो। और अब ब्रेकिंग एफिशिएंसी सबसे बेहतरीन आपको कैसे मिलती है, जब आप रियर के संग संग बाद फ्रंट ब्रेक को अप्लाई करते हैं, तो उसको भी एक बार टेस्ट करके देख लेते हैं। पहले रियर के बाद फ्रंट को यूज करेंगे, same at the speed of 60 and 61 पे रियर विद फ्रंट ब्रेक। देखा आपने, सबसे बेहतरीन ये मतलब तरीका होता है कि आप रियर के संग संग बाद फ्रंट को इस्तेमाल कर रहे हैं। अब जहां तक मैं यहाँ पे समझ पाया हूँ, देखिए मतलब अगर आप ओवरऑल इसमें से सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस निकालना चाहते हैं ब्रेकिंग की तो आपको यही इस्तेमाल करना पड़ेगा। ओवरऑल जहां तक ब्रेकिंग की बात है मैं कहूँगा काफ़ी लाजवाब ब्रेकिंग है। लेकिन दोस्तों देखिए अगर आप N160 के साथ कंपेयर कर रहे हैं ना भाई, वहाँ पर जो डिस्क साइज है वो भी आपको बड़ी मिलती है और वहाँ पर ना जैसे ही आप टैप करते हैं, हल्का से भी टैप करते हैं ना, पट से रोक देती है। तो कई बार तो वो थोड़ी सी मतलब वो डरावनी वाली बात आती है, लेकिन हाँ काफ़ी सही आप लोगों को वहाँ पर रिस्पॉन्स भी मिलता है। हाँ उतना रिस्पॉन्स यहाँ पर नहीं है लेकिन ठीक ठाक है, ठीक है, मतलब काफ़ी सही रिस्पॉन्स आप लोगों को यहाँ पर भी मिल जाएगी। ऐसा नहीं है कि मतलब आप ब्रेक पकड़ते से रोक दे रही है, वो डरावनी वाली फील नहीं है, लेकिन काफ़ी तगड़ी ब्रेकिंग आप लोग को यहाँ पर भी मिल जाएगी। मैंने अपना ऑनेस्ट ओपिनियन आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। ओवरऑल अगर आप लोग ब्रेकिंग देख रहे हैं, मतलब रियर के संग संग बाद फ्रंट को अगर आप लोग देख रहे हैं, दोनों में ही मतलब चाहे वो N160 हो चाहे ये वाली बाइक को अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा डिफरेंस समझ में नहीं आएगी, लेकिन सिर्फ अगर आप फ्रंट ब्रेक को ही देख रहे हैं दोनों बाइकों में तो डिफरेंस है। जैसे मैंने आपको अभी कहा था वो हल्का सा टैप करते से ही वो पट से रोक देती है, वो चीज़ यहाँ पर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ये जो ब्रेकिंग है आप लोगों को थोड़ा सा मतलब मिड साइड पर मिलेगा, तो आपको ज़्यादा आपको पुल करना पड़ेगा, ठीक है। फ्रंट ब्रेक की मैं बात कर रहा था। और अब देखिए अगर मैं आप लोगों को ओवरऑल सस्पेंशन के बारे में बताऊँ ना, तो ये जब मैं कर रहा हूँ ना, देखिए ऐसा भाई, देखिए बाइक आपकी बात मानती है और दाएं बाएं भाग नहीं जा रही है। अब यहाँ पर अगर आप लोग फ्रंट देख रहे हैं या फिर आप रियर देख रहे हैं, अब देखिए ये जो मतलब तूफान आया था इसमें मतलब पेड़ वगैरह पूरा रास्ते पे आ गया है कट के। तो अब जैसे मैं आप लोगों को बता रहा था सस्पेंशन चाहे आप फ्रंट देख रहे हो चाहे आप यहाँ पर रियर देख रहे हो ना, क्या है कि मिड साइड पे सेट करा गया ताकि आप अगर हाई स्पीड पर भी हो, जैसे मैं आप लोगों को पहले ही बता रहा था एक्सेलरेशन के दौरान कि आप जब हाई स्पीड पर जा रहे हैं, टॉप स्पीड पर जा रहे हैं, तो भी आपको मतलब स्टेबिलिटी में प्रॉब्लम नहीं है, तो उसमें भी हेल्प करती है। या फिर कभी अगर आप इंडियन रोड्स में अगर आप गड्ढे वगैरह पर जाते हैं, ठीक है, तो भी आप लोगों को ये बहुत हद तक हेल्प करती है कि आपकी जो बैक है उसको बहुत ज़्यादा जर्क फील नहीं कराती है। अगेन अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को ना एक बार ये घुमा के बताऊँ, ठीक है, गाड़ी, तो ये देखिए ये एक चीज़ है, अगर थोड़ी सी और इसकी टर्न रेडियस छोटी होती तो शायद मज़ा आता, लेकिन ठीक है। और जैसे मैं कह रहा था सस्पेंशन के बारे में, तो मतलब आप कह सकते हैं कि कंफर्टेबल सस्पेंशन है। और हाँ, ऐसा भी नहीं है कि आप गड्ढे पर जा रहे हो तो आपको बिल्कुल भी वो फीडबैक नहीं दे रही है, आपको गड्ढा समझ में नहीं आ रहा, ऐसा भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप लोग देख रहे हैं तो N160 के मुकाबले यहाँ पर आपको थोड़ी सी कंफर्टेबल सस्पेंशन मिल सकती है। अगेन मैं कहूँगा जो मेरा ऑनेस्ट एक्सपीरियंस था वो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया है। लेकिन हाँ, स्टिफनेस आप चाहे फ्रंट देख रहे हो चाहे रियर देख रहे हो, दोनों में ही है। और एक बात है, N160 में क्योंकि USD आप लोगों को सामने मिलता है तो डेफिनेटली वहाँ पर जो स्टिफनेस, मतलब सामने के सस्पेंशन में जो स्टिफनेस है आपको N160 में ज़्यादा समझ में आने वाली है। और अगर आप यहाँ पर ओवरऑल हैंडलिंग देखते हैं तो देखिए मैं ये कह सकता हूँ कि N160 में ना, क्योंकि रियर सस्पेंशन अगर आप लोग देख रहे हैं और फ्रंट को मिला के अगर आप लोग देख रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर USD है, तो स्टिफनेस में वहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा होने की वजह से ना ओवरऑल आप लोगों को जो हैंडलिंग मिलता है वहाँ पर डेफिनेटली आप लोगों को थोड़ा सा अलग मिलेगा। लेकिन एक और बात है, वहां पर ना हल्का सा सामने की तरफ झुकता है, लेकिन यहां पर जब आप देख रहे हैं तो N160 के मुकाबले आप काफी अपराइट बैठ रहे हैं और सस्पेंशन की जो सेटअप है वो आपको थोड़ा सा डिफरेंट देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल हैंडलिंग में कहूंगा कि आप लोगों को N160 से यहाँ पर थोड़ी सी अलग देखने को मिलेगी। और यहाँ पर क्या जानते हैं, आप बाइक के हल्का सा अंदर बैठे हैं, हैंडल बार ऊंची है, आप काफी अपराइट बैठे हैं, तो वो एक नेचर में डिफरेंस है। लेकिन देखिए मैं एक चीज कह सकता हूँ कि इस बाइक में ना आप लोग कॉर्नरिंग भी कर सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्योंकि USD है N160 में, तो मैं डेफिनेटली आप लोगों से ये कह सकता हूँ कि कॉर्नरिंग में एटलीस्ट ये बाइक भी अच्छी है, लेकिन N160 आप लोगों को ज़्यादा कॉन्फिडेंस निकाल के दे सकती है। अगेन मैंने अपना जो ऑनेस्ट एक्सपीरियंस था वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और अगर आप लोग ओवरऑल हैंडलिंग देख रहे हैं भाई, ये भी फन टू राइड बाइक है। मतलब रियर व्यू मिरर आप लोग देख लीजिए कितनी बड़ी है, रियर व्यू आपको कितना अच्छा निकाल कर दे रही है। स्पीडो ओडो टैको, इनफैक्ट अगर आप नौसिखिए हैं, पहली बार बाइक चलाना सीख रहे हैं, तो आप लोगों के लिए यहाँ पर जो गियर पोजिशन सेंसर है वो भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है, उसमें भी आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। Then seat भी जो है वो भी काफ़ी स्पेशियस है, चाहे आप हो चाहे पिलियन बैठ रहे हो, फैमिली पर्सन के लिए तो बहुत सही है, ठीक है। Then acceleration काफ़ी अच्छी है, ब्रेकिंग भी आपको काफ़ी तगड़ी ही देखने में मिल रही है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं काफ़ी फन टू राइड बाइक जो है वो आप लोगों को इस बाइक को चलाने के बाद बिल्कुल महसूस होने वाली है। अब दोस्तों चलिए इसका जो कंक्लूजन है कि कितना सही होगा ये बाइक खरीदना, उस पर बात करते हैं।
भाई लोग अब बारी है कंक्लूजन की। देखिए N160 के साथ कंपैरिजन में क्या क्या यहाँ पर चीज़ें आपको मिल रही है वो तो वीडियो के दौरान मैंने आप लोगों को बता ही दिया है। मैं आप लोगों से इतना कह सकता हूँ कि इस बाइक को चला करना आपको कोई कमी वैसे फील नहीं हो रही है कि भाई ये बेहतर होनी चाहिए वो बेहतर होनी चाहिए, ऐसा कोई फील नहीं है। लेकिन डेफिनेटली एक बात है, मतलब हम लोग हमेशा चाहते हैं कि भाई हम अपडेटेड चीज़ें खरीदें, मार्केट ट्रेंड के साथ मिलाकर चले। तो उस हिसाब से अगर आप लोग देख रहे हैं तो यहाँ पर जो USD है या फिर जो फ्रंट टायर है वो अगर थोड़ी सी मोटी हो जाती है या फिर जो सामने की यहाँ पर जो डिस्क है अगर वो शायद थोड़ी और मोटी होती तो बेहतर हो सकता था। लेकिन ओवरऑल अगर आप लोग चला के देख रहे हैं, मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा यहाँ पर आप लोगों को परफॉर्मेंस में कोई डिफरेंस है, परफॉर्मेंस में वो जो लैग है वो आप लोगों को यहाँ पर फील नहीं होगी। इनफैक्ट अगर आप लोग एक्सट्रीम 160 और 4V के साथ जा रहे हैं, प्राइस आप लोगों को मोटा मोटा इसी तरीके की देखने को मिल जाएगी। लेकिन एन में अगर आप लोग जा रहे हैं एयर कूल होते हुए भी प्राइस आप लोगों को वहाँ पर 3-4 हज़ार रुपये ज़्यादा पे करना होगा। इनफैक्ट अगर आप लोग NS में जा रहे हैं वहाँ पर आप लोगों को 10 से 12 हज़ार रुपया इस बाइक से, जो कि आप लोगों को 1,68,69,000 तक में देखने को मिलेगी, आप लोगों को वहाँ पर ज़्यादा पे करना हो रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों मेरी जो राय थी वो मैंने आप लोग को यहाँ पर बता दी है कि चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर क्या क्या मिल रही है और ये किस तरीके से एन से डिफरेंट है या फिर आप लोगों को क्या क्या चीज़ें एन, NS या फिर एक्सट्रीम में देखने को मिल सकता है। कंप्लीटली मैंने आप लोगों को बता दिया। बाकी आप लोग क्या समझते हैं, ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बाइक अभी आप लोगों को कौन सी लगती है, extreme 160 R 4V, N160, NS 160 या फिर apache 160 R 4V dual channel ABS? नीचे कमेंट में लिखकर बताना प्लीज़ नहीं भूलेगा। बहुत जल्द मिलेंगे इसी तरीके के एक नया वीडियो में एक नए बाइक स्कूटर के साथ। Till then ride safe and जय हिंद।